जय हिंद दोस्तों एसआईएस में New VACANCY आ गई है। Security and intelligence India private limited में New VACANCY आ गई है। सुपरवाइज़र और security guard ki New भर्ती आई है। दोस्तों जानते हैं क्या सैलरी है, कहाँ पर भर्ती आई है, क्या उसका नोटिफिकेशन है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत है। चलिए दोस्तों नोटिफिकेशन जानते हैं। उससे पहले आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुँचे। चलते हैं नोटिफिकेशन की तरफ। आ गए हैं दोस्तों पहले नोटिफिकेशन की तरफ। तो पहला नोटिफिकेशन में पहला पॉइंट ये है, आवश्यकता है SIS India private limited में। दोस्तों पहला पॉइंट है दोस्तों लोकेशन, लोकेशन Hardoi jile से सौ भर्ती निकली है। Hardoi jile के सभी ब्लॉकों में दोस्तों नब्बे गार्ड की भर्ती निकली है, दस सुपरवाइज़र की भर्ती निकली है। दोस्तों गार्ड की सैलरी है तेरह हज़ार से अठारह हज़ार के बीच में। दोस्तों अभी सैलरी कंफर्म नहीं है, जब साइट पे चढ़ेंगे तभी सैलरी कंफर्म होगी। चलते हैं दूसरे नोटिफिकेशन की तरफ। तो दोस्तों सुपरवाइज़र की सैलरी पंद्रह हज़ार से बाईस हज़ार के बीच में रहेगी। और दोस्तों ड्यूटी आठ घंटे छब्बीस दिन प्लस चार छुट्टी, गार्ड और सुपरवाइज़र दोनों की सेम ड्यूटी रहेगी। और दोस्तों इसमें लंबाई पाँच फीट छः इंच ली जाएगी। और दोस्तों चलते हैं अगले नोटिफिकेशन की तरफ। तो सुपरवाइज़र के लिए पाँच फीट सात इंच हाइट मांगी गई है, गार्ड के लिए पाँच फीट छः इंच और सुपरवाइज़र के लिए पाँच फीट सात इंच। और दोस्तों वज़न पचपन किलोग्राम के ऊपर होना चाहिए, यानी कि पचपन के जी के ऊपर होना चाहिए। दोस्तों योग्यता गार्ड के लिए दसवीं पास होना चाहिए, यानी टेन पास होना चाहिए। और दोस्तों बार सुपरवाइज़र के लिए बारहवीं पास होना चाहिए। और दोस्तों चलते हैं अगली नोटिफिकेशन की तरफ। दोस्तों इसमें हाई स्कूल और इंटर तो अब कॉमन सी बात हो गई है दोस्तों, तभी सुपरवाइज़र में इंटर लिया गया है और गार्ड में हाई स्कूल लिया गया है। दोस्तों आवश्यक डॉक्यूमेंट्स की बातचीत की जाए तो पहला पॉइंट है उनका, देखिए जो अगर दोस्तों गार्ड है तो पहले गार्ड के बारे में बता देते हैं। गार्ड को हाई स्कूल की marksheet, PAN card, Aadhaar card, bank की पासबुक, दस अपनी फ़ोटो और एक फैमिली फ़ोटो। और दोस्तों सुपरवाइज़र के लिए हाई स्कूल इंटर की marksheet, PAN card, Aadhaar card, bank की पासबुक और अपनी दस फ़ोटो, एक फैमिली फ़ोटो। दोस्तों जो बंदे पहले से ऑलरेडी इसमें भर्ती हैं वो तो उनके लिए भी सेम डॉक्यूमेंट्स चाहिए और उनको सारे डॉक्यूमेंट्स पता है। और जो नए भर्ती होना चाहते हैं उनके लिए ये डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत है। और दोस्तों चलते हैं अगली नोटिफिकेशन की तरफ। तो दोस्तों संपर्क सूत्र, जैसे कि आप हमारे कमेंट बॉक्स में भी कोई जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और दिए गए नंबर पर भी संपर्क कर सकते हैं और हमसे भी संपर्क कर सकते हैं। हमें कमेंट करें।